नमस्कार, मैं हूं जितेंद्र गौतम और आप देख रहे हैं Janhit Times. आज हमारे साथ मौजूद हैं जो सोशल मीडिया पर Ghaziabad के बेटे के नाम से मशहूर हैं और बहुत सी ऐसी उन्होंने जानकारियां सोशल मीडिया पर शेयर की हैं जिससे लगता है कि वाकई जो सत्ता में सरकार है वो वाकई घोटाले कर रही है। इन्हीं मुद्दों पर आज हमारे साथ अमित शर्मा मौजूद हैं जो कि सोशल मीडिया पर Ghaziabad के बेटे के नाम से मशहूर हैं। और आपकी जानकारी के लिए बता दें, ये इस बार निर्दलीय चुनाव भी vidhan sabha का लड़ रहे हैं, जिसमें Ghaziabad शहर सीट से ये चुनाव लड़ रहे हैं। अमित जी, आपसे जानना चाहेंगे, आपको चुनाव चिन्ह कैंची मिल गया है, अब इस कैंची को किस तरह से चलाने वाले हैं?
सर, कैंची उन लोगों पर चलानी है जिन लोगों ने गलत काम करे हैं। मतलब ये नहीं है कि मर्डर समझ लो, ये मर्डर करना, मर्डर नहीं करना है। देखिए, राजनीतिक रणभूमि में जब वार होते हैं तो एक जवान, जो जवान को भी कहा गया वो कैंची से तेज धार कहा गया है। तो मेरी जो जवान है वो कैंची से भी तेज धार की है और मैं जनता पर जब भी कोई प्रहार करेगा गलत और अन्याय करेगा तो ये, ये कैंची जैसी जो मेरी जवान है ये उस पर वार करेगी।
अच्छा, किन मुद्दों पर आप चुनाव लड़ने जा रहे हैं इस बार?
सर, हम बहुत से मुद्दे हैं कि सबसे बड़ा मुद्दा ये अभी आपने देखा होगा जीडीए का पाँच सौ बहत्तर करोड़ का घोटाला हुआ, किसी भी सरकार ने उसके खिलाफ आवाज़ नहीं उठाई है, चाहे सपा हो, चाहे बसपा हो, चाहे congress हो, चाहे भाजपा हो, इन सब ने मिलकर Ghaziabad को लूटा है और ये बोल नहीं रहे हैं। और वो इसलिए नहीं बोल रहे जब सरमाएदार खड़े हो गए हैं ना तू मेरी बोल ना मैं तेरी बोलूँ। और तीन सौ कॉलोनियाँ अवैध हो गई, चाहे किसी के भी शासन कार्यकाल में हुई हो, लेकिन वो क्यों हुई है हम ये पूछना चाहते हैं Atul Garg जी से, पाँच साल में आप कहाँ सो रहे थे कि हमारे Ghaziabad लुट गया और आप देखते रह गए।
अच्छा, Atul Garg को लेकर आप काफ़ी निशाना साधते हैं, हमने सोशल मीडिया पर भी देखा है, तो किन किन कामों से आप उनके उनके नाराज़ हैं कि जो काम होना चाहिए था वो नहीं किया, या कोई ऐसा काम जो उन्होंने गलत कर दिया हो?
सर देखिए, जब से वो देखो सबसे पहले तो वो जब जीते थे तो अपने पिताजी के नाम से जीते थे और उस दिन के बाद उन्होंने जो जो वादे करे थे हम उनके सारे वादे, देखिए अगर मैं कोई वादा करता हूँ तो जनता उसे फॉलोअप करती है कि मैं वादा पूरा करूँगा भी या नहीं करूँगा। मैं पिछले तीन साल से उन्हें लगातार फॉलोअप कर रहा था कि वो क्या क्या कर रहे हैं, क्या क्या गतिविधि कर रहे हैं। वो उन्होंने केवल जो भी चुनाव में वादे करे थे, उन्होंने कहा था क्रॉसिंग रिपब्लिक में पाँच हज़ार करोड़ रुपए लेकर आऊँगा, वो आज तक पाँच हज़ार करोड़ रुपए आए नहीं है। उन्होंने, उन्होंने एक वादा करा सौ बस लेकर आऊँगा मैं इलेक्ट्रिक, उनकी एक बस नहीं आ सकी Ghaziabad में।
तीन चार बसें लगभग चालू
सर वो तीन चार बस वो सर साहिबाबाद vidhan sabha में हुई है। सौ बस के बाद एक बार फिर एक आर्टिकल आता है अखबार में कि थर्टी नाइन बस आएंगी, वो थर्टी नाइन बस आज उस, उस बात को भी चार साल हो गए हैं। क्या चार साल में इनसे एक दो बस भी ना आ सकी हमारे Ghaziabad के लिए? और Ghaziabad को आप देखते हैं टैक्स रेवेन्यू में सबसे ऊपर है उत्तर प्रदेश में, दस हजार करोड़ का टैक्स रेवेन्यू देते हैं हम लोग और हमें वो सुविधा नहीं मिल रही है।
अगर आप विधायक बन जाते हैं, जीत जाते हैं, तो सबसे पहले वो कौन से काम है जो आप करना चाहेंगे अपने कार्यकाल में?
जी सर, सबसे पहले हमने एक छोटा सा ये अपना पैम्पलेट बनवाया जिसके अंदर जनता को प्रसारित कर रहे हैं कि हम क्या-क्या सबसे पहले मुद्दे रहेंगे हमारे। सबसे पहला मुद्दा हमारा Ghaziabad VidhanSabha क्षेत्र में अस्पताल व स्कूल का निर्माण करेंगे, जो आज तक सभी सरकारों ने कहा है कि भाई हम लाइन पार क्षेत्र वालों से देखो सबसे ज़्यादा वोट मिलती है और उन्हें ही लूटा जाता है। तो सबसे पहले हम एक स्कूल और अस्पताल का निर्माण करवाएंगे। पॉलीथीन के जो ठेली वाले व्यापारी भाई परेशान हैं उसके लिए हम बोलेंगे। और जो वैक्सीन जो लाखों में बिक गई और ऑक्सीजन के सिलेंडर बिक गए, ऐसे जो काले कानून हैं और ये काला बाजारी है, इस पर रोकथाम की हम पूरी योजना बनाएंगे महिलाओं की सुरक्षा के लिए। और आपातकालीन स्थिति में अगर विधायक भाग जाता है तो जनता परेशान तो हो ही जाती है। मैं भागने वाला नहीं हूँ, मैं डटकर खड़ा रहूँगा और जो मेरी जनता के साथ न्याय करेगा तो ये, ये जो कैंची ऐसी मेरी जबान है और कैंची मुझे चुनाव चिन्ह मिला है, मैं वो चलाता रहूँगा, प्रहार रहेगा पूरा। और प्राइवेट स्कूलों का कि प्राइवेट स्कूलों की जो मनमानी जो फीस बढ़ रही है उसमें वृद्धि ना हो, हम शिक्षा वृद्धि की तरफ ध्यान देंगे।
देखिए, ये थे हमारे साथ अमित शर्मा जो कि VidhanSabha Chunav की तैयारी कर रहे हैं और अब इनका जो नॉमिनेशन के बाद जो चिन्ह मिलना था वो अभी लगभग पूरा हो गया है। अब ऐसे में देखते हैं कि 10 फरवरी को जब चुनाव होता है और 10 मार्च को जब रिजल्ट आएगा तो क्या नतीजे आते हैं। Ghaziabad से मैं जितेंद्र गौतम, Janhit Times.